नमस्कार आप देखना सुरू कर चुके हैं बक्सर खबर डेली बुलेटिन में आपका स्वागत है नीज बुलेटिन के स्पोंसर्स हैं आरके जुएलर्स आकर सकाव होशनों के विश्वेशनी ये विक्रेता यमुना चौक बक्सर नज़े डालते हैं बुलेटिन के परमक सुर्खियों पर नवर्स की तयारी में सजधच कर तयार हुआ बाजार लोगों में उत्सा पटना हमदाबाद स्प्रेक से नौ लाकी बिर्यसी सराब बरामद सहरी छेत्र के विकास के लिए मास्टर प्लान बना रहा है नगर विकास विभाग धान खरित से जुड़ी सिकायत दर्ज कराने के लिए जारी हुआ नंबर सरारती तत्तों ने पहुँचाया राजपूर में अमेडिकर की प्रतिमा को नुकसान प्रधान मंत्री की मा के निधन पर सोक सभा का आज हो रहा है ओजन समाजी करकरताओं की पहल पर मरीज के लिए रक्तदान करने पहुँचे डाक्टर मलेशिया में फंसे बिहार और यूपी के दो दरजनी युवक खबरे विश्थार से के प्रावजक हैं एलेन सोली पीपी रोड पुरानी कचहरी के सामने मिल रहा है दो कपड़ों की खरीद पर दो बिल्कुल मोफ्त जिंदल पैंथर सिमेंट एवम सरिया के मुख्ष विक्रेता गंगा सागर विल्डिंग मेटेरियल गोलंबर बक्सर एवम सिम्री संपर्ग करें नीचे दिये गए इन नमबरों पर अब ख़बरों की चर्चा बिस्तार से आज 21 दिसंबर की तारीख है लोग नौवर्स की तयारी में जुटे हैं कल एक जनवरी 2023 की पहलीती थी होगी इससे पहले ही लोग नौवर्स के लिए जगा जगा पिकनिक एहों घुमने की योजना बना रहे हैं इसके लिए फूल का बाजार भी तयार है लोगों पहार में एक दूसरे को फूल देते हैं इसको लेकर अस्थानी ये फूल बिकरताओं ने जगा जगा से फूल मगाए हैं वहीं दूसरी तरफ खाने पीने के सौकीन लोगों के लिए तरह तरह के आफर भी रेस्टूरेंट वगरा आदी ने लौंच किये हैं बकसर खबर के प्रायोजिकों में सामील एफसी रेस्टूरेंट के संचालक अमरित नरायन ने जनकारी दी है हमारे यहां गरांकों के लिए 31 दिसंबर से लेकर 5 जनवरी तक आफर चल रहा है दो पीजा अगर कोई खरीदता है तो उसे तीसरा मुफ दिया जाएगा इसके लिए रेस्टूरेंट में लोगों को अमंत्रित किया गया है साथ ही साज सजावट भी की गई है ताकि वहां पहुँचने वाले लोग 9 वर्स का लुफ त उठा सकें और आज कल एक नया प्रशलन है लोग कही जाते हैं तो तरह-तरह की तस्वीरे लेते हैं इसके लिए रेस्टूरेंटों को भी बहुत ही आकर सक धंग से सजाए गया है ऐसा नहीं कि सिर्फ EFC में ही सजावट हुई है सहर के में इन दिनों बड़ी संख्या में रेस्टूरेंट कुल रहे हैं सबने अपने यहां 9 वर्स की तैयारी की है गुलेटिन की दूसरी प्रमक्सुर्खी है बीते दिन सुकरवार को पतना अहमदाबाद एक स्प्रेक्स से आरपिएफ और जी आरपि की टीम ने संयुक्त करवाई के दोरान कुल 9,36,000 रुपे की विजिसी सराप बरामत की इस मामले में इस ट्रेन में सफर कर रहे है बिहार के ही कुल 19 लोगों को हिरास्त में लिया गया है आपकी जनकारी के लिए हम बता दें जब भी राज़ानी दिली अथवा किसी अन्य परदेश से कोई ट्रेन बिहार में प्रवेस करती है तो बकसर पहला स्टेशन हो जाता है इस वज़ा से यहां बिसेश सकती इन दिनों बढ़ती जा रही है राजसरकार ने सभी पुलिस थानों को इस बात का निर्देश दे रखा है नौ वर्स में लोग सराब के साथ पार्टी मनाने की तैयारी में जगा जगा से सराब लेकर पहुँच रहे हैं ऐसे लोगों पर भी से इस नजर रखे जाए पिछले दो दिनों के दोरान लगातार ट्रेन से सराब बरामद हो रही है डुमराओं में तो एक दिन पहले रेल के इंजन से ही सराब बरामद की गई थी इसको लेकर यह संका ब्यक्त की जा रही है कहीं इस सराब के अवै धंधे में रेल के कर्मचारी भी तो नहीं सामिल है बाराल जिन 19 लोगों को गिरफटार किया गया उन सभी को बीते दीन ही जेल बेज दिया गया इनके पास से समान भी बरामद हुआ है जिसे लेकर वे अपने घर लोट रहे थे बुलेटिन की तीसरी सुर्की है सहरी छेतर के विकास के लिए नगर विकास प्रिभाग मास्टर प्लान बना रहा है जिलादिकारी अमन समीर डीडीसी महंदरपाल एवम एडियम के अद ने सहिकत रूप से इसके लिए बीते दिन सुक्रवार को बैठक की जिसमें यह जनकारी दी गई कि सहर से सटे कुल 394 वर्ग किलोमेटर छेतर का विकास होना है जिसमें 24 किलोमेटर सहरी तथा 370 वर्ग किलोमेटर ग्रामिरी छेतर का विकास होगा इसमें 14,8 नगर पन्चायत के भी कई गाओं सामिल है कुल मिलाकर अगर हम आपको बताएं तो 250 गाओं का विकास किया जाना है इसकी रूप रेखा परसासन तयार करने में जुटा हुआ है बुलेटिन की 34 सुरकी है धान खरीद को लेकर किसानों को उचित समर्थन मुले का लाव नहीं मिल रहा है इसको लेकर तरह-तरह की सिकायते आ रही है जिलापरसासन ने एक नमबर जारी करते हुए यह जानकारी दी है स्क्रीन पर आप और नमबर देख रहे हैं 06183 बकसर का कोड है 22, 23, 46 यह एक नमबर है इस पर फोन करके किसान कर्याले अवधी में अपने यहां हो रही या अपने साथ हो रही अनियमित्ता की सिकायत कर सकते हैं इस पर जिलापरसासन यथा सिग्रक कारवाई करेगा आपकी जानकारी के लिए हम बता दे पूरे जिले में समर्थर मुले पर 15 नमबर से ही धान की करीद का सिलसिला जारी है बुलेटिन की पाँचवी सुरकी है सरार्ती तत्तों ने अमबेटकर की प्रत्मा को राजपूर प्रखंड मुक्याले पर बीते दिन नुक्सान पहुँचा दिया हालाकि सुक्रवार की सुबह जब लोगों की इस पर नजर पड़ी तो पता चला दाईने हाथ की एक उंगली को किसी ने तोड़ दिया है सुचना मिलते ही मौके पर राजपूर के थाना ध्यक्षिसू फंसारी बीडियो इंदुवाला सिंग सीओ आधी पहुँचे इन लोगों ने अस्थानी लोगों सिस बारे में जाना और उचित कारवाई का स्वासन दिया कुछा समाधित तत्व द्वारा किया गया है कब आप लोगों पता लगा है हम लोग जब आये हैं एक दू घंटा पहले तो देखें कि घर बने तुटा हुआ है अब क्या परचे हुआ है मैं विद्या सागर अनसुजाती करमचारी संग का मैं सदस्ते हूँ अब आपने एक करमचारी की बात सुनी दूसरी तरफ लोजपा के जिला आपट है चकलेश कुमार संग ने जिलाधिकारी से मिलकर एक ग्यापन सोबते हुए ऐसा करने वालों के किलाफ का ढुर कार्वाई करने एममों ने गिरफतार करने की मांकी है जिला धिकारी ने उनका ग्यापन स्विकार कर लिया है गुलेटिन की छटी सुर्की है प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी की माता हीरा बेन का बीते दिन निधन हो गया उनके सम्मान में मितात्मा की शांती है तू रामकर्म भुमिन्यास द्वारा आज 31 दिसंबर को अपरान 4 बजे रामरेखा घाट पर प्रार्थना सभा सहदीप दानकारी करम कायवजन किया गया है इसकी जनकारी रामकर्म भुमिन्यास के सतस्यों ने प्रेश्बिग अप्ति जारी कर दी है बुलेटिन की सातवी सुर्खी है मरीज की परसानी देखकर डाक्टर पहुँच गए रक्तदान करने आप यहां जो तस्वीरे देख रहे हैं इसमें रक्तदान करते हुए विस्वामित रास्पीचल के डाक्टर राजी उजा है जो समाजी कर करता गिट्टू तीवारी की पहल पर बैंक पहुँचे थे गिट्टू तीवारी ने सोसल मीडिया पर संदेश जारी कर बताया कि कुरान सराय के रहने वाले एक लावारीस मरीज पिछले दो दिनों से स्पताल में परती है उनके सरीर में महज तीन परतिशत हीमोगलोविन रह गया है उनकी मदद के लिए डाक्टर राजी उजा स्पताल पहुँचे सुचना के अनुसार अभी मरीज को एक दो यूनिट और बलड की आव सकता पढ़ सकती है बिहार और यूपी के दो दर्जन हीवक मलेसिया में फसे हैं जिनकी तस्वीर अभी आप यहां देख रहे है सोसल मीडिया पर इन लोगों ने अपनी तस्वीर जारी करते हुए बताया है वे कमाने के लिए मलेसिया पहुँचे थे उत्तर प्रदेश गाजीपूर जिला के रहने वाल एक एजेंट जो कोटवा नरायन पूर के थे उन्होंने इन सभी को टुरिस्ट विजा देकर मलेसिया भेज दिया लेकिन अब उनको भोजन के लाले पड़ गए है अपने जिले के रहने वाले परताप राम और पकड़ी के रहने वाले स्याम बिहारी राम ने हमें इसकी सूचना दी है इन लोगों ने भारते दूतायोग से अपने लिए राहत की मांग की है आपकी जनकारी के लिए हम बता दे साह आलम छेतर में ब्रापूर के रहने वाले मनवार आलम ने अपने जीले के लोगों को सरर दे रखी है बुलेटिन की नौवी सुर्खी है फेयर प्राइश डिलर एसोसियेशन के सदस्यों ने बीते दिन राम लीला मज़ पर धरना दिया यह सभी लोग अपने लंबित कमीशन के भुकतान साथी साथ डिलरों को मान दे देने उनके को सरकारी सुविदाय देने जैसी मांगों को लेकर प्रदसन कर रहे थे इन लोगों ने कहा अगर हमें कमीशन का भुकतान जल्द नहीं हुआ तो जन्वरी के बाद हम हर्ताल कर सकते हैं इस कारिकरम की अध्यक्सता फिर प्राइश डिलर एसोसेशन के अध्यक्स सिर्किश चतुवेदी यहम संचालन महासाची सचिदानंद उपाध है ने किया इस दो जोड़ दिया जाएगा और नियुक्त लिया जाएगा तो हमारा संदर नमदिये का अभी भार्व परकार के हां हमारा अध्यक्सता बाकि है जो हम दो देख मुष्ट अगर पुष्कान सरकार नहीं करती है तो हम दो आब लेग और अब चलते चलते आपको बुलेटिन की दसवी सुर्खी से अउगत करा दे बीतिय दीन नगर थाने में तत्था डूमराओं में भी पुलिस द्वारा होटल संचालकों के साथ बैठक की गई उन्हें नौवर्स को लेकर एतियाती कदम उठाने होटल में सराब का परियोग न करने आदी की सलाह दी गई आज की बुलेटिन में बस इतना ही आप देख रहे हैं बक्सर खबर हमारे साथ अंतक बने रहने के लिए आप सभी को धन्यवाद